Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। फिर से लेकर आ चुकी हूँ कुछ useful kitchen tips and hacks, जिसके मदद से आपका घर और किचन की सारी मुश्किल काम होंगे बहुत ही आसान। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो मेरी आज की पहली ट्रिक आती है इस तरह से कोलगेट या कोई भी पेस्ट की खाली पैकेट को लेकर के, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या होता है कि ये जो खाली पैकेट है इसे हम सभी लोग फेंक देते हैं, लेकिन आज मैं इसका एक बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक बताऊंगी, देखना आपका बहुत ही काम आएगा। तो इसलिए यहाँ पर हम देखिए इसके ऊपर वाली जो थोड़ी सी पार्ट है ना, इसे हम काट लेंगे ताकि इसकी जो माउथ है ये थोड़ा सा बड़ा हो जाए। बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर बनके तैयार हो चुका है। अब देखिए इस तरह का सिरप या जो लिक्विड दवाई होती है ना, जिसे हम पीने के बाद इसके ढक्कन को जब हम बंद करते हैं ना, तो इसमें जो लगी हुई बची कुची दवाई है वो नीचे की तरफ इस तरह से देखिएगा खिसकने लगते हैं, जिस कारण इस बोतल को जहाँ पर भी हम रखते हैं वो जगह बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और साथ ही साथ वो जगह दवाई की वजह से बहुत ज़्यादा चिपचिपी भी हो जाती है। तो इसके लिए यहाँ पर आप इस ऑर्गेनाइज़र का इस्तेमाल कीजिए। ये देखिए पेस्ट की जो ये खाली पैकेट है, इसके अंदर अगर बोतल को आप इस तरह से डाल के रखेंगे तो बिल्कुल भी वो जगह गंदा नहीं होगा। और अगर ये पैकेट सिरप से गंदा हो जाए या बहुत ज़्यादा चिपचिपी हो जाए तो इसे आप डिस्कार्ड भी कर सकते हैं। है ना कितना यूज़फुल सा ट्रिक। और अब मैं आपको सिरप से रिलेटेड और एक यूज़फुल ट्रिक बताऊंगी, क्योंकि क्या होता है अक्सर कई बार हम घर में काफ़ी सारी इस तरह का सिरप वगैरह ला के रखते हैं। घर में छोटे बच्चे होने से ना हमें कंपलसरी ला के रखना ही पड़ता है, लेकिन होता क्या है जो एक्सपायरी डेट होता है ना वो कई बार ना मिट जाता है। जैसे कि इस बोतल में देखिए जो एक्सपायरी डेट था वो मिट चुका है। अब ना इस दवाई को इस्तेमाल करते टाइम हम बहुत ही मुश्किल में पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी काम आप कीजिएगा, जब भी आप इस तरह से सिरप या कोई भी मेडिसिन लेके आए तो उसकी जो एक्सपायरी डेट है वहाँ पर ट्रांसपेरेंट टेप इस तरह से चिपका दीजिएगा, तो ये पूरी तरीके से वाटरप्रूफ हो जाएगा। चाहे इसमें सिरप गिरे या पानी गिरे या कोई भी चीज़ इसमें यहाँ पर लगे, ये डेट बिल्कुल भी मिटेगा नहीं। और बहुत ही बढ़िया तरीके से बेफिक्र होकर के इस दवाई का इस्तेमाल आप उतना दिन तक ले पाओगे जितना दिन इसका एक्सपायर डेट है। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा, तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो अभी जैसे कि सर्दियों के मौसम लगी हुई है, सर्दी से रिलेटेड एक बहुत ही बढ़िया सा यूज़फुल सा ट्रिक है। काफ़ी सारे लोगों के पैरों में ना बहुत ज़्यादा ईचिंग होने लगती है या फिर बहुत ज़्यादा ठंड के कारण पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, उंगलियों में बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है। तो इसके लिए यहाँ पर आप एक बकेट ले लीजिए और गुनगुना पानी ले लीजिए, ठीक है। और पानी में ना थोड़ा सा नमक भी आपको डालना है, मैं नमक डाली थी वो स्किप हो चुका है। और फिर उसके बाद 10 मिनट के लिए पैरों को हम गर्म पानी में डुबो के रखेंगे। उसके बाद एक प्रोसेस हमें यानी कि छोटी सी काम और करनी है, इसके लिए हमें लेना है पॉलीथीन, और पॉलीथीन से ना हम भाप लगाएंगे, जिस कारण पानी समेत हम पॉलीथीन को कुछ इस तरह से पैरों में बांध लेंगे, जिस कारण बहुत ही बढ़िया तरीके से पैरों में भाप लगेगी और भाप लगने के कारण क्या होगा कि जो आपकी नसें हैं वो खुलने लगते हैं और नसें खुलने की वजह से आप देखिएगा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से होने लगते हैं, जिस कारण पैरों की सूजन, ईचिंग या जितने भी प्रॉब्लम होते हैं वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाते हैं। उसके बाद पैरों को टॉवेल ड्राई कर लीजिए, अच्छे से पोंछ करके ना इस तरह से कोई सा भी कोल्ड क्रीम, बोरोलिन, वैसलीन जो भी है उसे पैरों में अच्छी तरीके से लगाने के बाद सॉक्स वेयर कर लीजिए। इस तरह से आप देखिएगा आपकी पैरों से जुड़ी जितने भी समस्या होती है ना विंटर में वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएंगे। उम्मीद है ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला ट्रिक। तो फ्रेंड्स, ठंड में बर्तन धोना हम सभी के लिए बहुत ही बड़ी मुश्किल काम हो जाती है। ऊपर से टैंकी का पानी भी बहुत ही ठंडी ठंडी आती है नल में, तो इसलिए बर्तन धोने में हमें बहुत ही मुश्किल होती है, हमें बहुत ही ठंड लगती है। ऊपर से आप देखिएगा ठंड में ना जो बर्तनों की चिकनाई है वो बर्तनों में ही जमी हुई रहती है, यानी कि बर्तन धोने में दुगना मेहनत लगता है ठंडी में। तो इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय मैं आपको बताऊँगी, जिससे कि ठंडी ठंडी पानी भी हाथों में नहीं लगेगा, साथ ही में बर्तनों की जो चिकनाई है वो फटाफट से क्लीन हो जाएगा, यानी कि बर्तन धोने में बिल्कुल आधा मेहनत लगेगा। इसके लिए यहाँ पर आपको लेना है ग्लव्स, और ठंड में इस तरह का ग्लव्स तो हम सभी के पास ऑलमोस्ट होता ही है। अगर आपके पास नहीं है तो इसके अलावा आप क्लीन किया हुआ जुराब का भी इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हो। जैसे कि मैं ग्लव्स को दोनों ही हाथों में पहन रही हूँ, इसी तरह से आप कोई सा भी जुराब को जो पुरानी रखी हुई है उसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिए और इस तरह से दोनों ही हाथों में पहन लीजिए। और यहाँ पर हमें और एक काम करना है, लेना है पॉलीथीन, ताकि हमारे ग्लव्स, हमारे हाथ बिल्कुल भी गीले ना हो। इसलिए आप पॉलीथीन को इस तरह से हाथों में चढ़ा लीजिए। उसके बाद रबर बैंड की मदद से इसे अच्छी तरीके से सिक्योर कर लीजिए ताकि अंदर बिल्कुल भी पानी ना घुसे, ठीक है। तो इसी तरह से दोनों ही हाथों में मैं पॉलीथीन चढ़ा के ना दोनों ही हाथों में मैं रबर बैंड से उसे सिक्योर कर लूँगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख ही सकते हो। तो चलिए अब मैं आपको दिखाऊँगी बर्तन हमें किस तरह से धोना है। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, गर्म पानी बर्तनों में डाल दीजिए ताकि बर्तनों में लगी हुई जो चिकनाई है वो अच्छी तरीके से रिमूव हो जाए, यानी कि बर्तन धोने में हमें बिल्कुल भी मेहनत ना लगे, क्योंकि गर्म पानी डालते साथ ही बर्तनों में लगी हुई चिकनाई आराम से रिमूव होने के कारण हमें बर्तनों को ज़्यादा घिसने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। चलिए अब जैसे कि डेली हम बर्तनों को मांज के क्लीन करते हैं, सेम इसी तरह से ही क्लीन कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए बर्तन धोने में बिल्कुल भी हमें ठंड नहीं लग रही है और जो पानी है वो बिल्कुल भी मेरे हाथों को नहीं छू रहा है, जिस कारण मुझे बिल्कुल भी किसी भी टाइप की किसी भी तरीके की कोई भी ठंड नहीं लग रही है। तो अब सर्दियों में बर्तन धोना बहुत ही आसान काम हो जाएगा। वैसे तो फ्रेंड्स इस तरह का ग्लव्स ना हम मार्केट से या ऑनलाइन से महंगे महंगे दामों में ले आते हैं, लेकिन क्यों हम पैसे खर्च करें जब हम अपने घरेलू जुगाड़ से ही अपने कामों को आसान बना सकते।
अब देखिए सारे के सारे बर्तन धुल चुके हैं। अब पॉलीथीन उतार के मैं आपको दिखाती हूँ कि ग्लव्स पूरा ड्राई है और सिर्फ ग्लव्स ही नहीं, अंदर जो हाथ है वो भी पूरी तरीके से ड्राई है, यानी कि हमारे हाथ बिल्कुल भी गीले नहीं हुए हैं बर्तन धोते टाइम। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो इसलिए इस यूज़फुल वीडियो को आप अपनी मम्मी, चाची, बुआ और जिठानी, देवरानी सभी को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल ट्रिक। तो फ्रेंड्स, बर्तन धोने के बाद हम अपने सिंक को भी अच्छी तरीके से धुल करके साफ तो करते हैं, लेकिन फिर भी आप देखिएगा सिंक में से बहुत ही बैड स्मेल आता है, यानी कि सिंक में से बहुत ही बदबू आता है। क्यों आता है? क्योंकि जो खाने पीने की छोटी छोटी सी ये जो टुकड़े होते हैं ये फंसे हुए होते हैं सिंक जाली में, जिस कारण इस तरह का बदबू आने लगता है। तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊँगी। देखिए, नहाते टाइम इस तरह का हम खुशबूदार नहाने वाला साबुन का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर मैं इस साबुन का इस्तेमाल तो नहीं करूँगी, लेकिन हाँ, जो छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से साबुन बच जाते हैं, यानी कि गल जाते हैं, और ये गली हुई साबुन को हम कोई भी यूज़ नहीं करते हैं। तो आप क्या कीजिए, इन साबुनों को उठा के रख लीजिए और इस तरह से हमेशा ही सिंक जाली में साबुन का एक छोटा सा टुकड़ा डाले रखें। इससे कि सिंक का बैड स्मेल तो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है, साथ ही साथ सिंक में से बहुत ही अच्छी विनी विनी सी खुशबू आती रहती है। है ना कितना यूज़फुल सा ट्रिक। अब देखिए, गैस का इस्तेमाल लगभग हम सभी के घरों में होता है, लेकिन जहाँ पर भी हम गैस सिलेंडर को रखते हैं वहाँ पर सिलेंडर का सर्कल आकार में जंग का निशान आ जाता है। तो ये निशान बहुत ज़िद्दी होता है, तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसे क्लीन करने के लिए हार्पिक या फिर आ, किसी टॉयलेट क्लीनर का इस्तेमाल करते हैं जो केमिकल युक्त होता है, और इसलिए फर्श में काला काला सा निशान आ जाता है। तो कोई सा भी हर्ष केमिकल का इस्तेमाल ना करके यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया सा उपाय है, लेना है आपको बासी रोटी। अक्सर एक दो बासी रोटी तो हमेशा ही बच जाते हैं, तो आप बासी रोटी आधा टुकड़ा ले लीजिए, या फिर बासी रोटी आपके पास नहीं है, जंग का निशान साफ करना है तो डेली हम आटा तो चालते ही हैं, आटा गूँथने से पहले तो आटा चालने के बाद जो चोकर निकलते हैं ना, आप उसको भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें लेना है कोलगेट। कोलगेट बहुत ही बढ़िया सा क्लीनर होता है, ये हम सभी को पता है। साथ ही साथ रोटी भी बहुत बढ़िया सा क्लीनर होता है। दोनों का मिक्सअप और भी बढ़िया सा यूज़फुल पावरफुल क्लीनर बनके तैयार हो जाता है। उसके बाद अब एक चम्मच नींबू का रस डाल दीजिए या फिर विनेगर भी ले सकते हैं। उसके बाद थोड़ी सी पानी इसमें ऐड कीजिएगा, ठीक है। और कुछ इस तरह से हाथों की मदद से थोड़ा सा इसे मैश कर लीजिएगा। बहुत ही यूज़फुल सा सॉल्यूशन बनके तैयार हो चुका है। अब हम लेंगे इस तरह का एक नेट स्क्रबर और इसमें हम सॉल्यूशन को रख लेंगे और इसके मदद से इस तरह से रब करते साथ ही आप विश्वास नहीं करोगे, जादू की तरह जितने भी जंग का निशान रहेगा वो अच्छी तरीके से क्लीन हो जाएगा, यानी कि साफ़ हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख ही सकते हो। तो इस तरह से हम बिना एफर्ट सिलेंडर वाली जंग के निशान को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन कर सकते हैं। आई होप ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल ट्रिक। सर्दियों के मौसम हम सभी को बहुत पसंद तो आता है, लेकिन इस टाइम हमें बहुत सारी परेशानी भी झेलनी पड़ती है, ख़ास तौर में हम हाउसवाइफ को। लेकिन अगर कुछ टिप्स आपको पहले से ही पता होगा ना, तो इस तरह का परेशानी झेलने की ज़रूरत आपको बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। तो देखिए, सर्दियों के मौसम में खाना बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है, तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक, बार बार खाना गर्म ना करना पड़े, खाना बना करके आप इस तरह से रख लो, लंबे टाइम तक ये गर्म बना रहेगा। जैसे कि कुकर में खाना इस तरह से जब हम पकाते हैं, साथ ही साथ आपको क्या करना है, लेना है फॉइल पेपर, और इस फॉइल पेपर की मदद से हम कुकर की माउथ को अच्छी तरीके से सील कर देंगे। इसके लिए कुकर की जो ढक्कन है वहाँ पर इस तरह से फॉइल पेपर को अच्छी तरीके से रैप कर दीजिए। रैप करने के बाद कुकर के ढक्कन को जैसे आप लगाते हो इस तरह से टाइट ही लगा दो। इससे ये होता है कुकर की साइडों में जो हल्की फुल्की सी गैप रहते हैं ना, वो अच्छी तरीके से फॉइल पेपर के मदद से सील हो जाता है, जिस कारण अंदर का जो भाप है यानी कि स्टीम बाहर बिल्कुल भी निकल के नहीं आ पाता है, इसलिए लंबे टाइम तक खाना गर्म बना रहता है। अब सर्दियों के मौसम में आपको बार बार खाना गर्म करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला useful trick. सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यही पे एंड करती हूँ। आई होप आप सभी को आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल लगी है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.